सांच को आँच कैसा और चोर का शोर कैसा, ये हम नहीं, सभी जगह पे ऐसा कहा जाता है। अगर कोई सत्य है, गलत कार्य नहीं किया है तो उसे डरना नहीं चाहिए, और गलत कार्य किए हैं तो आपकी आवाज़ सुनेगा कौन? हमें लगता है कि अपनी पार्टी पे भी उनको भरोसा नहीं है, तो हो सकता है कि अपनी पत्नी पे ही भरोसा जताएं और दिखाएं, तो इसमें पत्नी का क्या दोष? भाई गुनाह तो वो किए हैं, वो तो उनकी पत्नी है। बहुत सारे ऐसे मुख्यमंत्री हुए जो जेल में गए, वो अपना पद छोड़ दिए, लेकिन आप पद की लोलुपता भी तो देखिए कि जो कट्टर भ्रष्टाचारी है वो कह रहा है कि हम वहीं से गैंग की तरह, जैसे गैंग नहीं चलता है, गैंग चलता है, जेल से लोग गैंग अपनी अपनी चलाते हैं, वो सरकार चलाएंगे। कहीं दुनिया में सुनी है ना? आपका तो जन्म भ्रष्टाचार के खिलाफ हुआ था। आज Delhi की जनता क्यों नहीं जा रही है इनके साथ? आज Delhi के लोग तो मिठाई बांट रहे हैं, मिठाई बट रही है भाई arvind kejriwal के जेल जाने पे। बिना जानकारी के तो कुछ हो नहीं सकता। और अगर आपके पास जानकारी है तो क्या आप संजय सिंह को, मनीष सिसोदिया को मोहरा बना रहे थे?
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। Delhi के CM arvind kejriwal को शराब घोटाला मामले में ईडी ने गिरफ्तार कर लिया है। बाकायदा 9 से 10 समन जारी किए गए थे, इसके बावजूद हर समन को arvind kejriwal ने अनदेखा किया, इसे अवैध करार दिया। जब ईडी ने गिरफ्तार किया तो बाकायदा पीएमएलए कोर्ट यानी कि राउज एवेन्यू कोर्ट के द्वारा उन्हें 28 मार्च तक के लिए ईडी रिमांड पर भेज दिया गया है। यानी कि arvind kejriwal अब अपनी होली जेल में मनाने वाले हैं। लेकिन इन सब के बीच में arvind kejriwal की पत्नी सुनीता केजरीवाल आगे आ गई हैं और उन्होंने arvind kejriwal का एक मैसेज जनता के साथ साझा किया है, जहां पर वो कह रही हैं कि arvind kejriwal का पल-पल का जो जीवन है, उनका जीवन पूरी तरीके से जनता के लिए समर्पित है। ऐसे में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं SN Singh, Bharatiya Janata party से ये प्रवक्ता हैं। सर, स्वागत है आपका। जिस तरीके से सुनीता केजरीवाल सामने आ रही हैं, तो क्या ये माना जाए कि अब पूरी तरीके से वो फ्रंट पर आ रही हैं? क्योंकि अगर हम देखें लालू यादव को, तो उन्होंने जब वो जेल गए तो उसी तरीके से राबड़ी देवी भी फ्रंट पर आती हैं और वो CM बन जाती है। और अगर आप वीडियो मैसेज को देखें तो वो भी CM की कुर्सी पर बैठी हुई है। एक संवैधानिक पद है, बिना किसी शपथ के वो कुर्सी पर इस तरीके से बैठी है। हालांकि लोग बाकायदा इसको लेकर के भड़के हुए हैं और उनका कहना है कि किस हैसियत से वो CM की कुर्सी पर बैठी है। लेकिन बात हम सबसे पहले उनके वीडियो मैसेज पर करते हैं, क्या कहेंगे इस पे?
देखिए, बड़ी देसी कहावत है कि सांच को आँच कैसा और चोर का शोर कैसा, ये हम नहीं, सभी जगह पे ऐसा कहा जाता है। अगर कोई सत्य है, गलत कार्य नहीं किया है तो उसे डरना नहीं चाहिए, और गलत कार्य किए हैं तो आपकी आवाज़ सुनेगा कौन? और दुनिया में ये पहला अनोखा केस है। आपने लालू जी का भी जिक्र किया, भाई लालू जी जेल जाने के पहले पद छोड़ देते हैं, उसके पहले बहुत सारे ऐसे मुख्यमंत्री हुए जो जेल में गए, वो अपना पद छोड़ दिए। लेकिन आप पद की लोलुपता भी तो देखिए कि जो कट्टर भ्रष्टाचारी है वो कह रहा है कि हम वहीं से गैंग की तरह, जैसे गैंग नहीं चलता है, गैंग चलता है, जेल से लोग गैंग अपनी अपनी चलाते हैं, वो सरकार चलाएंगे। कहीं दुनिया में सुनी है, जयललिता जी भी जेल गई थी, वो पद छोड़ दी थी। अभी हेमंत सोरेन जेल गए हैं, वो पद छोड़ कर गए। लेकिन इकलौता केस आप arvind kejriwal को का है जिसमें वो कह रहे हैं कि हम जेल से ही चलाएंगे, सरकार चलाएंगे। देखिए, ब-, लिखा रहता है कि दारू स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, उसके बाद भी दारू पीते हैं लोग। ऐसे ही सब लोग जानते हैं कि आप गुनाह करेंगे, भ्रष्टाचार करेंगे तो गिरफ्तार होंगे, उसके बाद भी भ्रष्टाचार करते हैं लोग। और arvind kejriwal को एज ए चीफ मिनिस्टर न मानते हुए एक साधारण व्यक्ति मानिए, चूंकि संविधान ने ये नहीं दिया है कि चीफ मिनिस्टर के लिए अलग कानून होगा और आम आदमी के लिए अलग कानून होगा। बाबा साहब अंबेडकर जी का जो कानून है वो सबके लिए समान लागू होता है। तो अगर आप कोई भी गलत कार्य करेंगे, चाहे वो चीफ मिनिस्टर हो या सामान्य व्यक्ति, आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। arvind kejriwal जी भ्रष्टाचार किए हैं, उस भ्रष्टाचार में जेल गए हैं। आप बताइए, दुनिया में कौन सी ऐसी कैबिनेट होती है जो कैबिनेट का मुखिया मुख्यमंत्री होता है वो कहे हमको पता ही नहीं? साहब, आपने तो पहले दिन ही तय कर लिया था कि भ्रष्टाचार करना है। नहीं तो आप बताइए, देश का कोई ऐसा किसी भी पार्टी का मुख्यमंत्री बताइए जो अपने पास, वो मुख्यमंत्री तो है लेकिन कोई मिनिस्ट्री ना रखे, क्योंकि वो जानते थे कि भ्रष्टाचार करना है, सुनियोजित भ्रष्टाचार करना है, ऐसे करना है कि अगर कोई बात हुई तो मनीष सिसोदिया फंस जाएं, संजय सिंह फंस जाएं, और लोग फंस जाएं और हम बचे रहें। लेकिन हर गुनाहगार जब कोई कार्य करता है, गुनाह करता है, तो कोई ना कोई सबूत छोड़ जाता है। arvind kejriwal से भी यही गलती हुई, जो गुनाह किए उस गुनाह का सबूत मिला, सबूत पे सफाई नहीं दे पाए और ईडी सम्मन पे सम्मन, सम्मन पे सम्मन देती रही। कोर्ट चले गए, कोर्ट ने ईडी से कहा आप ले आकर मुझे दिखाइए कि इनका क्या गुनाह है। ईडी जब कोर्ट को दिखाती है, को-, राजनीतिक पार्टियां नहीं, कोर्ट जो एक स्वतंत्र संस्था है, वो करी तो गिरफ्तार क्यों नहीं कर रहे, गिरफ्तार करना चाहिए। उसके बाद ईडी गिरफ्तार करती है और उसी केस में जिसमें 12 महीने, 14 महीने, 4 महीने से 15-16 लोग जेल में हैं, इनके दो-दो मंत्री जेल में हैं, कुछ तो है। अगर आप कानून को नहीं मान रहे हैं मतलब आप संविधान को नहीं मान रहे हैं, देश को नहीं मान रहे हैं। अगर सच्चाई होती कोर्ट छोड़ देती, कोर्ट कोई राजनीतिक पार्टी है नहीं, लेकिन आपने तो साहब गुनाह किया है। और गुनाह भी देखिए कौन किया, ऐसे कट्टर भ्रष्टाचारी जो कहते थे कट्टर ईमानदार, अपने मन से सर्टिफिकेट बांट लिए। तो मैं तो कह रहा हूं गुनाहगार बहुत होते हैं जो शुरू से ही गुनाह के रास्ते को चुनते हैं, लेकिन आपका तो जन्म भ्रष्टाचार के खिलाफ हुआ था। आज Delhi की जनता क्यों नहीं जा रही है इनके साथ? आज Delhi के लोग तो मिठाई बांट रहे हैं, मिठाई बट रही है भाई arvind kejriwal के जेल जाने पे। किस आदमी ने छल किया Delhi के लोगों से, अपने गुरु से छल किया, राजनीतिक पार्टी नहीं बनाएंगे, पार्टी बनाएंगे तो हम यमुना साफ करेंगे, हम एक रुपये बसों में, अ, सफर करेंगे, ठीक सारा काम उसके उल्टे, भ्रष्टाचार नहीं करेंगे, शीला दीक्षित को जेल में डालेंगे, इन सोनिया जी को जेल में डालेंगे, और स्वयं भ्रष्टाचार किए। मुझे लगता है कि जैसा खाए अन्न वैसा हो मन, भ्रष्टाचारियों के साथ मिल गए थे। और
अच्छा, यहाँ पे आपने जिक्र किया Sonia Gandhi और शीला दीक्षित का, तो एक टाइम पे शराब घोटाला मामले को लेकर के Congress नेताओं के द्वारा ही बाकायदा शिकायत की गई थी। सबसे पहले ये मुद्दा कहीं ना कहीं Congress के नेताओं के द्वारा उठाया गया था और उन्होंने ही कहा था कि शराब घोटाला हुआ है, इस मामले में जांच की जानी चाहिए। लेकिन आज जब India अलायंस बन चुकी है तो यही Congress के नेता ये कह रहे हैं कि BJP वाले एक एक करके जेल में डालना चाहते हैं, यानी कि चुनाव जो पहला चरण का वोट होगा उससे पहले तमाम विपक्षी नेता जेल के अंदर होंगे। क्या कहेंगे उनके इस बयान पर?
अच्छा ये बताइए, अजय माकन जी कब भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली हैं? अरविंदर सिंह लवली कब भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली हैं? सुप्रिया श्रीनेत का पीसी देख लीजिए आप किस तरह से वो बता रही हैं कि कट्टर भ्रष्टाचार कैसे हुआ है। पीसी में एक एक चीज बता रहे हैं कि भ्रष्टाचार किस तरह से किए हैं, लेकिन एक भ्रष्टाचारी दूसरे भ्रष्टाचारी को बचाने की कोशिश करता है, बुरा नहीं मानना चाहिए भाई। Congress भी भ्रष्टाचारी और आज इनका भी भ्रष्टाचार, तो चोर चोर मौसियात भाई, तो भ्रष्टाचारी भ्रष्टाचारी को बचाने की कोशिश करता है। लेकिन इस देश के संविधान में कहीं नहीं लिखा है कि भ्रष्टाचारी को छोड़ दिया जाए, भ्रष्टाचारी को उसके गुनाह की सजा मिलेगी। और सजा क्यों नहीं मिलनी चाहिए? जब आप जनता की गाढ़ी कमाई को किसी लाभी को फायदा पहुंचाने के लिए ऐसी नीति बनाते हैं, और नीति भी देखिए, नीति आप बनाए, आप कहते थे कि हम Delhi की जनता से पूछकर कोई नीति बनाएंगे, नीति भी आप बनाते हैं, और जब लगता है कि ये तो बातें, अ, पब्लिक डोमेन में आ गई, तो नीति को भी आपने ही बदलने का कार्य किया, वहां भी आप पब्लिक से नहीं पूछने गए। तो मुझे लग रहा है कि arvind kejriwal पहले से ही जानते थे, और arvind kejriwal के ही बयान को आप देख लीजिए, बार-बार कहते थे कि जो भी भ्रष्टाचार करेगा वो जेल जाएगा, मैं भी अगर भ्रष्टाचार करूंगा तो मैं जेल जाऊंगा। वो पहले से ये जानते थे कि हमें जेल जाना है, हम सब कुछ ये करके ध्यान दूसरे तरफ आकर्षित करें और भ्रष्टाचार करें। हम तो शुक्रिया करते हैं देश की इन स्वतंत्र एजेंसियों की, जो पारदर्शी तरीके से भ्रष्टाचारी को जेल में डालने का कार्य कर रही है। धन्यवाद प्रदेश की जनता को, जिन्होंने ऐसे समय पे भ्रष्टाचारी का साथ नहीं दिया, इन एजेंसियों का साथ दिया, जो एजेंसियां बड़ी पारदर्शिता से, साफगोई से, जो गलत है, जो गुनाहगार है, उसके खिलाफ कार्य। उसी aam aadmi party में बहुत सारे ऐसे नेता हैं जो उसमें नहीं संलिप्त हैं, लेकिन उनको नहीं कोई पकड़ने जा रहा है, उनके खिलाफ नहीं कोई बात कर रहा है। आप बताइए कि जो किसी कैबिनेट का हेड हो उसको जानकारी ही ना हो कि उसके कैबिनेट में कैसे क्या कुछ हो रहा है, बिना जानकारी के तो कुछ हो नहीं सकता। और अगर आपके पास जानकारी है तो क्या आप संजय सिंह को, मनीष सिसोदिया को मोहरा बना रहे थे? और सबसे मजे की बात तो यह है, ये सब किया कराया Congress का है, Congress बदला ले रही है। हो सकता है कि Congress ने सिखाया हो इनको और Congress ही आउट कर दी हो, क्योंकि जहां भी सत्ता ये लिए किसका लिए, किसका नुकसान किए। पंजाब में भी Congress के बाद aam aadmi party आई और Delhi में भी सत्ता का हस्तांतरण किससे कर रहे हैं? Congress से। तो सबसे ज्यादा भय Congress को था, तो Congress के लोग बदला ले रहे हैं। एक तरफ Congress के लोग विरोध कर रहे हैं, आप जाके देखिए कल Congress पार्टी में मिठाई बटी उनके दफ्तरों में, तमाम लोग विरोध किए, तमाम लोग कह रहे हैं कि हम तो पहले ही कहते थे, Congress के नेता रिजाइन कर रहे हैं, अभी उनके एक प्रवक्ता रिजाइन करके बताए कि हम तो पहले ही कह रहे थे।
पंजाब के भी रवनीत सिंह बिट्टू ने बोला कल।
तो वही कह रहा हूं कि Congress के लोग तो बदला ले रहे हैं, Rahul Gandhi जी दिखावा कर रहे हैं। arvind kejriwal को ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए। arvind kejriwal जी, Delhi की जनता ने आप पे भरोसा किया था, बहुत भरोसा किया था, आपने Delhi की जनता का दिल तोड़ दिया। आपने जो कृत्य किया कोई नहीं करेगा। आपने संविधान पे हाथ रख के सौगंध लिया, ईमानदारी से, कट्टर ईमानदारी से हम देश के लिए कार्य करेंगे, और आपने भ्रष्टाचार का कार्य किया। मुझे लगता है कि कर्म प्रधान विश्व करी राखा, जो जस करई सो तस फल चाका। जैसा कर्म जो करेगा, तुलसीदास जी ने लिखा है, उसको उसके फल, उसको उसकी सजा मिलेगी। arvind kejriwal जी, आपने गलत कार्य किया, इस नाते आज आप जेल में हैं। निश्चित तौर पे प्रदेश की जनता, देश की जनता ये देख रही है कि कई लोग कट्टर ईमानदार का चोला ओढ़ के और कट्टर भ्रष्टाचारी का कार्य करते हैं, आज उनके साथ कोई खड़ा होने वाला नहीं है।
अच्छा, बात अगर हम सुनीता केजरीवाल की करें तो जिस तरीके से वो arvind kejriwal का मैसेज पढ़ रही हैं, जनता को संदेश दे रही हैं और CM की कुर्सी पर बैठी हैं, तो क्या लगता है कि अब Delhi में भी राबड़ी 2.0 आने वाला है, यानी कि उनकी पत्नी अब फ्रंट पे आएंगी?
देखिए, इसको दो दृष्टिकोण से देखिए। पत्नी के दृष्टिकोण से देखिए तो हमारे यहाँ जो पत्नियां होती हैं वो पति के प्रति जो है संवेदनाएं अपनी व्यक्त करती है। एक दृष्टिकोण ये हो सकता है। दूसरा दृष्टिकोण ये हो सकता है कि arvind kejriwal जी को किसी पे भरोसा तो है नहीं, उनको तो प्रदेश की जनता पे भी भरोसा नहीं, अपनी पार्टी के लोगों पे भी भरोसा नहीं। बहुत सारे उनके साथी सहयोगी जो फाउंडेशन डे से उनके साथ थे, जब इनका पद कद बढ़ता गया उनको निकालने का कार्य किए, चाहे वो कुमार विश्वास जी हों, बहुत सारे ऐसे लोगों का नाम क्यों लेना है। तो हमें लगता है कि अपनी पार्टी पे भी उनको भरोसा नहीं है, तो हो सकता है कि अपनी पत्नी पे ही भरोसा जताएं और दिखाएं। तो इसमें पत्नी का क्या दोष भाई, गुनाह तो वो किए हैं, वो तो उनकी पत्नी है, अगर उनको वो देते हैं। लेकिन आप ये मान कर चलिए कि अब किसी भी तरीके से aam aadmi party की नाव बचने वाली नहीं है, क्योंकि कल देखिए ईडी ने क्या कहा। ईडी ने कहा कि एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के तौर पे इसको देखा जाएगा, कोर्ट भी इसको स्वीकार रहा है, और aam aadmi party जो है उसको as a private limited company की तरह ट्रीट किया जाएगा, उसके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। तो मुझे लगता है कि ये सारा जो गुनाह है वो किए arvind kejriwal, लेकिन उसकी सज़ा aam aadmi party भी भुगतेगी। वो पार्टी जो शीला दीक्षित के खिलाफ, जो सोनिया जी के खिलाफ, जो Congress के खिलाफ, जो भ्रष्टाचार के खिलाफ बनी थी, आज देश के लोग देख रहे हैं कि वही भ्रष्टाचार करके और उसके सबसे प्रमुख मुखिया जो अपने गुरु की बात नहीं मान के शराब का कारोबार करते हैं, शराब का व्यवसाय करते हैं, शराब में हेराफेरी करते हैं, और नशा तो किसी भी चीज़ का खराब होता है। वो नशा हमें लगता है कि इन पे भी चढ़ गया था और उस नशे ने गुनाह कराया, उस नशे ने जेल कराया। arvind kejriwal जी, ना आप बचेंगे ना आपकी पार्टी बचेगी।
फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता SN Singh ने अपनी बात रखी है और कहीं ना कहीं ये बात भी कही जा रही है कि शराब हानिकारक होता है, फिर चाहे उसका सेवन हो या फिर उसका घोटाला हो। इस खबर पर आपकी भी जो राय हो हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।